Hello dear friends, I welcome you all in my YouTube channel FOREIGN EMPLOYMENT INFO. आप सभी को मेरा सादर प्रणाम और उम्मीद करूंगा कि आप सभी अपनी अपनी जगह पर पूर्ण रूप से स्वस्थ, सुरक्षित, कुशल और खुशहाल होंगे। आप सभी भाइयों की सेवा में फॉरेन जॉब से संबंधित इंफॉर्मेशंस को लेकर अपने इस वीडियो और YouTube channel FOREIGN EMPLOYMENT INFO के द्वारा उपस्थित हुआ हूँ और आपको विदेश से प्राप्त हुई हमारे पास अनेकों प्रकार की जॉब की जानकारी आप सभी के साथ शेयर करना चाहूँगा। इसलिए उम्मीद करूँगा कि आप सभी इन जॉब से संबंधित इंफॉर्मेशंस को ध्यानपूर्वक इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर सुनेंगे। दोस्तों, कहना चाहूँगा हमारे पास OMAN के लिए एक सुप्रसिद्ध कंपनी VanGaurd के लिए निम्नलिखित कैटेगरीज की डिमांड प्राप्त हुई है, जिसे सीवी सिलेक्शन या जूम मीडिया के द्वारा इंटरव्यू कंडक्ट किया जाएगा, जिसके लिए हम निम्न कैटेगरी से संबंध रखने वाले सभी प्रार्थियों और योग्य इच्छुक उम्मीदवारों से उनके डॉक्यूमेंट्स इनवाइट करना चाहेंगे और उन्हें समुचित जानकारी भी उपलब्ध करवाना चाहेंगे। हमें इस कंपनी के लिए Electrician या मेंटेनेंस टेक्नीशियन चाहिए, जिनके पास कम से कम सात से आठ वर्ष का अनुभव होना चाहिए और इन टेक्नीशियंस भाइयों के पास सीएनसी, वीएमसी मशीन्स और दूषण एटसेट्रा आदि मशीन्स पर मेंटेनेंस कार्य करने का अनुभव होना चाहिए।
इनके लिए निम्न और भी कुछ एक कंडीशन साथ में बताई गई है, इनका भी कैंडिडेट कृपया अवलोकन करें। इन्हें लिखा गया है कि good knowledge about Fanuc and Siemens control system, ये जो दो सिस्टम बताए गए हैं इनके कंट्रोल सिस्टम के बारे में अच्छा ज्ञान होना चाहिए। Mechanical and electrical machinery maintenance work, mechanical और इलेक्ट्रिकल मशीनों का मेंटेनेंस का मेंटेनेंस कार्य में इनका अच्छा नॉलेज और अनुभव होना चाहिए। Breakdown and preventive maintenance of CNC and PLC controlled machine, CNC और पीएलसी कंट्रोल की गई मशीनों का ब्रेकडाउन और प्रिवेंटिव मेंटेनेंस का भी इन्हें ज्ञान होना चाहिए। CNC machines trouble shooting and preventive maintenance, CNC machines की ट्रबल शूट करना, फॉल्ट को रिमूव करना, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस करना, इसका भी अनुभव होना चाहिए। Servo motor checking and fault finding, servo motors का निरीक्षण करना और उनके फॉल्ट ढूंढना, ये भी उनके नॉलेज के अधीन होना चाहिए। पीएलसी इनपुट और आउटपुट का भी ज्ञान होना चाहिए। नॉलेज ऑफ इलेक्ट्रिकल ड्राइंग्स, विद्युत से संबंधी ड्राइंग्स का भी उन्हें अनुभव होना चाहिए, ज्ञान होना चाहिए। And general electrical and mechanical knowledge भी उनके पास होना चाहिए। उनसे हम डॉक्यूमेंट इनवाइट करना चाहेंगे। और इन पोजीशन यानी Electrician या मेंटेनेंस टेक्नीशियंस कैंडिडेट के लिए कंपनी की तरफ से सैलरी का पैकेज 180 OMAN रियाल से लेकर 250 OMAN रियाल पर मंथ के हिसाब से सैलरी का पैकेज प्राप्त होगा। फ्री फूड उपलब्ध होगा, ओवर टाइम का लाभ भी इन्हें मिलेगा। पर वीक इन डिप्लाई और ज्वाइन करने वाले Electrician और मेंटेनेंस टेक्नीशियंस को पर वीक 45 आवर्स ड्यूटी तय करनी होगी। इसके साथ में सीएनसी लेथ मशीन ऑपरेटर या मशीनिस्ट भी इसमें रिक्वायर्ड हैं।
इनके लिए सर्टन कंडीशन के तौर पर आईटीआई या डिप्लोमा सर्टिफिकेट होना चाहिए और साथ में पाँच से दस वर्ष का अपने रिलेवेंट फ़ील्ड में कार्य अनुभव भी होना चाहिए। इनके लिए भी जो कंडीशन निम्न लिखी गई है, उनके बारे में इनको अच्छा नॉलेज होना चाहिए। Knowledge of API products API products में इनका अच्छा ज्ञान होना चाहिए। In programming and operation of CNC lathe and vertical milling machine with Fanuc control Fanuc control के साथ वर्टिकल मिलिंग मशीन और सीएनसी लेथ मशीन की प्रोग्रामिंग और ऑपरेशन करने का इनके पास अनुभव होना चाहिए। Preferably work experience in oil and gas industry. In candidates के पास प्राथमिकता के आधार पर ऑयल और गैस इंडस्ट्रीज़ का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। Operation of oil country lathe machines, manual lathe and milling machine etcetera इनका भी इन्हें ज्ञान होना चाहिए। Operation of all type API threading in CNC CNC में एपीआई थ्रेडिंग सभी प्रकार के ऑपरेशन का भी इन्हें ज्ञान होना चाहिए और मैनुअल मेंटेनेंस कंट्रोल का भी इन्हें पता होना चाहिए। इन सीएनसी लेथ मशीन ऑपरेटर्स या मशीनिस्ट भाइयों के लिए सैलरी का पैकेज 140 OMAN रियाल से लेकर 220 OMAN रियाल की रेंज में देय होगा। फ्री फ़ूड कंपनी की तरफ़ से प्राप्त होगा। ओवर टाइम का लाभ भी इन्हें मिलेगा। पर वीक 45 आवर्स के हिसाब से इन्हें अपनी ड्यूटी की अदायगी करनी होगी। ओवर टाइम OMAN के लेबर लॉ के अधीन इन्हें सभी प्रकार के पक्ष भी प्राप्त होंगे। इसी के साथ फैब्रिकेटर, स्ट्रक्चरल टैंक्स और पाइप वाले भी चाहिए, जिन भाइयों के पास पाँच से दस साल का fabrication of tanks, fuel tanks, skids, piping etcetera for oil and gas industry, अर्थात ऑयल और गैस इंडस्ट्रीज़ के लिए जिनके पास Tanks, fuel tanks, skids, pipe, piping के फैब्रिकेशन में पाँच से दस वर्ष का अनुभव प्राप्त है, उनसे ही उनके डॉक्यूमेंट्स हम इनवाइट करना चाहेंगे। Fabricator must have experience of C S and S S piping. Fabricator भाइयों के पास कास्ट स्टील या स्टेनलेस स्टील पाइपिंग में अनुभव होना ही चाहिए। इनके लिए कंपनी की तरफ से ऑफर किया गया सैलरी का पैकेज 140 से 180 ओमान रियाल पर मंथ के हिसाब से तय होगा। फ्री फूड की व्यवस्था मिलेगी, ओवर टाइम का लाभ भी प्राप्त होगा। पर वीक इन्हें 45 आवर्स की अपनी ड्यूटी को करना होगा। इसी ओमान की सुप्रसिद्ध कंपनी VanGaurd में सिक्स जी वेल्डर भी रिक्वायर्ड है। Qualified welder six G G T A W S M A W must have experience in doing of C S S S duplexes alloys etcetera. बताए गए तमाम कार्य में उन्हें महारत हासिल होनी चाहिए और पाँच से दस साल का ऑयल और गैस इंडस्ट्री में संबंधित एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। तमाम कंडीशन को ध्यान में रखते हुए हम सिक्स जी वेल्डर भाइयों से कहना चाहेंगे कि वो भी अपने संबंधित डॉक्यूमेंट्स भेजें। सिक्स जी वेल्डर भाइयों के लिए कंपनी की तरफ से 140 से 200 ओमन रियाल पर मंथ सैलरी का पैकेज प्राप्त होगा। फ्री फूड की व्यवस्था मिलेगी, ओवर टाइम का लाभ भी मिलेगा। इन्हें पर वीक 45 घंटे के हिसाब से अपनी ड्यूटी की अदायगी करनी होगी। टैकर चाहिए, मैकेनिकल हेल्पर्स। फैब्रिकेशन वर्कशॉप में जनरल पर्पस के तौर पर इन्हें कार्य करना है। ग्राइंड का और बोल्ट टाइटनिंग आदि का कार्य इन्हीं के सुपुर्द होगा। जो भी कैंडिडेट इसमें अनुभव रखते हैं वो कृपया अपने डॉक्यूमेंट्स हमें प्रोसीड करें। इनके लिए कंपनी की तरफ से 80 से 90 के बीच में ओमन रियाल तय होंगे। पर मंथ इन्हें ये सैलरी का रेंज प्राप्त होगा। कंपनी की तरफ से फूड की व्यवस्था रहेगी, अकोमोडेशन, ट्रांसपोर्टेशन, मेडिकल फैसिलिटी और इंश्योरेंस की भी व्यवस्था कंपनी अपने स्तर पर इन्हें उपलब्ध करवाएगी। संबंधित भाइयों से कहना चाहूँगा कि जो भी भाई लोग इन उपरोक्त बताई गई समस्त पोजीशंस से संबंध रखते हैं और इसमें अप्लाई करने के इच्छुक हैं, वो कृपया मैं अपने संबंधित सभी दस्तावेज सीबी के साथ educational qualification, professional training, diploma, experience certificate, passport copy और फोटोग्राफ सभी के सभी बताए गए डॉक्यूमेंट्स हमारी निम्न आईडी पर ओरिजिनल स्कैन करके हमें उपलब्ध करवाएँ। हमारी mail ID Kumar five six nine seven at the rate Yahoo dot com आपके पास उपलब्ध है। कोई भी डॉक्यूमेंट कृपया मोबाइल फ़ोन के कैमरे से कैप्चर नहीं किया होना चाहिए। ये सभी डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल स्कैन करके ही हमें भेजें और इन उपरोक्त बताई गई समस्त पोजीशंस के संदर्भ में किसी भी क्वारी के लिए, इंक्वायरी के लिए पूछताछ हेतु कृपया हमारे इन दिए गए कंटैक्ट नंबरों का सहारा लेते हुए डे टाइम सुबह दस बजे से लेकर शाम छः बजे के बीच में कभी भी संपर्क कर सकते हैं। सभी साथियों को बताना चाहूँगा कि फॉरेन से संबंधित अधिक जानकारी प्राप्त करने हेतु कृपया हमारा YouTube channel foreign employment info dot slash vacancy पर विजिट करें और इच्छा अनुसार जानकारी प्राप्त करें। सभी भाइयों से कहना चाहूँगा कि जिन्होंने अभी तक हमारे इस YouTube channel foreign employment info को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो कृपया से एक बार सब्सक्राइब जरूर करें और इसका बेल आइकन भी प्रेस कर दें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।